हेलो फ्रेंड्स, आज हम एकदम स्पेशल नाश्ता बनाने वाले हैं, वो भी गुथे हुए आटे का। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर गुथा हुआ आटा रखा है तब भी ठीक है, अगर नहीं है तो आप बना लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। यहाँ पर ले लिया है मैंने एक कप गेहूँ का आटा, जिसको मैंने अच्छे से छान कर लिया है। एक कप गेहूँ का आटा लेने के बाद उसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को हाथों से अच्छे से रगड़ कर डालें, जिससे इसका फ्लेवर हमारे आटे में बहुत अच्छा आए। उसके बाद डालेंगे हम इसमें स्वाद अनुसार नमक। नमक डालेंगे जब भी तो नाश्ते में स्वाद आएगा ना। तो थोड़ा सा लिया है हमने रिफाइंड तेल, कम से कम एक चम्मच या डेढ़ चम्मच होगी है, जिसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। गर्म कर कर ही हमें यहाँ पर मोयन लगाना है आटे के अंदर। ऐसा नहीं है कि नाश्ता मैदा वगैरह से ही ज़्यादा अच्छा बनता है, अगर आटे को भी हम ढंग से इस तरीके से मोयन लगा के बनाएंगे तो नाश्ता हमारा जो है वो इससे भी बहुत अच्छा बन जाएगा। और ये देखिए कितने अच्छे से मूठ बन रही है, तो इसका मतलब यह है कि आटे में हमारा मोयन बढ़िया से लग चुका है। अब बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका एक टाइट डो लगाना है। तो चलिए आटा हमारा लग गया है, इसे रेस्ट करने देते हैं। यहाँ पर ले लिया है एक मैंने मिक्सिंग बाउल, इसमें हम कुछ वेजिटेबल ऐड करेंगे, जैसे कि दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं कद्दूकस करके, थोड़ी सी गाजर, थोड़ी सी शिमला मिर्ची, थोड़ी सी तीखे के हिसाब से हरी मिर्ची कट करके डाली है यहाँ पर, थोड़ी लिए उबली हुई मटर और थोड़ा डाला है मैंने यहाँ पर हरा धनिया। यहाँ पर आप अपनी पसंद की और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं या इनमें से ना हो तो आप उन्हें स्किप भी कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे अमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा डाला है हमने यहाँ पे फ्लेवर को बढ़ाने के लिए एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम डाला है हमने यहाँ गरम मसाला। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं अगर नहीं खाते हैं तो। थोड़ा सा हमने यहाँ पर कुकिंग ऑयल गरम कर लिया है, इसमें लगाएंगे स्वाद को बढ़ाने के लिए तड़का। एक चौथाई चम्मच साबुत धनिया, एक चौथाई चम्मच सौंफ और थोड़ी सी अजवाइन डाल के हमने यहाँ पर गर्मा गर्म तड़का लगा दिया है। इससे फ्रेंड्स हमारी जो ये फीलिंग है बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। हमें ये फीलिंग फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। अगर हम इस तरीके से फीलिंग बनाते हैं तो जब भी वही टेस्ट आएगा और झटपट सुबह की जल्दबाजी में ये मिनटों में बनकर तैयार भी हो जाएगी। इससे हमारे समय और गैस दोनों की बचत है। तो जब भी आपको जल्दबाजी हो तो आप इस तरीके से फिलिंग तैयार कर सकते हैं किसी भी नाश्ते के लिए। और देखिए आटा भी हमारा यहाँ बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका था, हमने इसको थोड़ा सा और मसल मसल के बढ़िया से सॉफ्ट कर लिया है। अब इस आटे में से हम बनाएंगे छोटी छोटी लोइयाँ, जैसे हम पूरी के लिए बनाते हैं बिल्कुल उसी साइज़ की हमें यहाँ पर लोइयाँ तोड़नी है। सारे आटे में से हम इसी साइज़ की लोइयाँ तोड़कर तैयार कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर हमने सारे आटे से लोइयाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। तो चलिए अगला काम कर लेते हैं। अब यहाँ पर मिक्सचर भी रेडी है और हमारे आटे के पेड़े भी तैयार हैं। तो अब यहाँ पर हम जिस चीज़ से ये सारा नाश्ता बनाने वाले हैं तो वो ये चीज़ है, इसे किचन लिन कहते हैं, जो हम किचन वगैरह में बाउल वगैरह रखने के लिए यूज़ करते हैं, या कोई भी गर्म कुकर हो या कोई गर्म पतीला वगैरह हो, सीधा डायरेक्ट हम स्लेब पे ना रखकर इसके ऊपर रखते हैं। ये हर किसी के पास नहीं होता, तो अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरह का कद्दूकस भी ले सकते हैं, चाहे छोटा ले लें चाहे बड़ा ले लें। तो चलिए नाश्ता बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है एक आटे से बना पेड़ा।
इस तरीके से हम इसको सेंटर में रख के थोड़ा उंगलियों से प्रेस करते हुए थोड़ा सा लंबाई में प्रेस करेंगे, गोलाई में नहीं करना है हमें फ्रेंड। यहाँ पर थोड़ा सा लंबाई में ही हमें इसको बेलना है। बेलन से भी हम इसे लंबाई में ही बेलेंगे, चाहे तो आप हाथ से कर लें। और ये देख लें, आपको खुद ही दिख रहा होगा जैसे हम इसे बेल रहे हैं प्रेस करते हुए तो ये नीचे से अच्छा सा एक डिज़ाइन हमें शो हो रहा है, डिज़ाइन हमें दिख रहा है, नीचे एक डिज़ाइन अपने आप से पड़ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हमारा एक यूनिक सा प्यारा सा डिज़ाइन यहाँ पर आ गया है। और अगर आपके पास किचन लिनन ना हो तो आप कद्दूकस पर आटे का पेड़ा रखकर इसी तरीके से बेलन से बेल देंगे, जब भी ऐसा ही डिज़ाइन आपका आ जाएगा। तो एक हमने बनाकर रेडी कर लिया है, दूसरा भी हम इसी तरीके से लंबाई में बेलते हुए पीस तैयार कर लेंगे। ये देखिए दो पीस हमारे यहाँ पर रेडी हो गए हैं। जो ये हमारा नाश्ता है ये दो पीस से ही बनेगा, तो एक साथ हमें यहाँ पर इसके दो पीस चाहिए। तो एक पीस हमारा रेडी है और दूसरा हमने प्लेट में रखा हुआ है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा मैदा और पानी को मिलाकर बनाया हुआ एक घोल चिपकाने के लिए, तो आप भी हो सके तो बना लीजिए, नहीं तो आप पानी से भी चिपका सकते हैं। बीच में स्टफिंग को हम इस तरीके से चम्मच से सेट कर देंगे किनारे छोड़ते हुए, और जो एक पीस पहले बना के रखा हुआ है उसको इसके ऊपर लगाते हुए किनारे से किनारे हम जोड़ देंगे, बिल्कुल इस तरीके से। ज़्यादा हमें इसमें मेहनतबाजी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने एक तो घोल लगा दिया है, और अगर घोल भी ना हो आपके पास तो आप पानी से चिपका दें, या फिर ये ऐसे भी चिपक जाएगा, या फिर आप इस तरीके से फोक ले लेंगे, फोक लेके आप किनारों को इस तरीके से दबा देंगे। बिल्कुल भी हाथों से बिल्कुल भी मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो होगा क्या कि जो हमारी डिज़ाइन है ये हमारा ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए चारों तरफ से हमने फोक से इसको दबा दिया है और देखिए कितना बढ़िया हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए दूसरा भी हम इसी तरीके से यहाँ पर बना लेते हैं। यहाँ पर भी हमने एक बनाकर उसके चारों तरफ घोल लगा दिया है, जिससे हमारा जो नाश्ता है उसकी फिलिंग है बाहर ना निकले। बीच में फिलिंग इस तरीके से भरते हुए जो एक पीस है उसके ऊपर दूसरे को रखते हुए हम इस तरीके से हल्का सा हाथों से प्रेस करते हुए फिर फोक से इस पे डिज़ाइन डाल देंगे, बिल्कुल इसी तरीके से। है ना एकदम यूनिक डिज़ाइन वाला नाश्ता हमारा। तो आपके मेहमान आए या फिर आपके घर में कोई छोटा मोटा फंक्शन हो या बच्चों को टिफ़िन में देना हो, तो सुबह की जल्दबाजी में गूथे हुए आटे से आप ये नाश्ता जब मर्जी बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर एक दूसरा तरीका भी बता देती हूँ। ये सिंगल पीस से बनेगा। यहाँ पर हमने सिंगल पीस लेके चारों तरफ से मैदे और पानी का घोल लगा दिया है और इस तरीके से स्टफिंग भरते हुए और दोनों तरफ से हम इस तरीके से हाथों से हल्का सा प्रेस करते हुए फोक से डिज़ाइन डाल देंगे। और देखिए ये हमारा सिंगल पीस से भी बनकर नाश्ता तैयार हो जाता है। चाहे तो आप डबल वाला बना लें, चाहे आप सिंगल वाला बना लें। और देखिए दोनों ही ये नाश्ते एकदम यूनिक हैं। और ये देखिए सारा नाश्ता बनकर रेडी है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल रख दिया है हमने।
तेल को हमें मीडियम आंच पे ही गर्म करना है और सारा नाश्ता हमने मीडियम आंच पे ही तलना है, क्योंकि आटे से बना नाश्ता है। अगर हम तेज़ आंच पर इसको तलेंगे तो होगा ये कि बाहर से तो जल्दी से पक जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो हमें इस नाश्ते को बिल्कुल मीडियम आंच पे ही इसको तलना है, दोनों साइड से अच्छे से अलटते पलटते हुए हमें इसको ऊपर नीचे करते हुए बढ़िया से फ्राई कर लेना है। और ये देखिए बातों बातों में ये फ्राई हो चुके हैं। तो हमने इस वाले नाश्ते को तो निकाल लिया है और सेकंड स्लोट जो हमारे नाश्ते का बचा है वो भी हम एक बार में ही डाल देंगे। और ये देखिए इसको भी हम ऐसे ही ऊपर नीचे से पलटते हुए हमने इसे भी फ्राई कर लिया है। तो चलिए सारा नाश्ता बनकर हमारे यहाँ पर रेडी है, तो आइए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए एकदम यूनिक चटपटा नाश्ता बनकर हमारा रेडी है। क्या हलवाई के समोसे और कचौरी, आप एक बार ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए गुथे आटे से हमारा ये नाश्ता कितना खस्ता बना है, कितनी बढ़िया क्रैकल की आवाज़ आ रही है, से कुरकुरा और अंदर से सॉफ्ट।
तो बाहर।
बच्चे हो या बड़े सभी इस नाश्ते को खा सकते हैं। तो अगर recipe थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और रोज़ आने वाली ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए अपडेट रहिएगा। वीडियो देखने के लिए thanks for watching.